शिक्षक समान समारों में मुख्या मंतरी के पूछने पर शिक्षकों नहीं सरकारी शिष्टम की पोल खोल दी दरसल जैपुर के विडला ओडिटोरियम में रास्तान शिक्षक समारों का आयुजन किया गया था इस समारों में परदेश के कई जिलों से शिक्षकों को बुलाया और इस आवसर पर खुद मुख्या मंतरी अशोग गहलोत और शिक्षा मंतरी गोविन डोटासरा मंच पर पहुंचे लेकिन मंच पर जो हुआ उसकी किसी ने कलपना भी नहीं की थी मुख्या मंतरी अशोग गहलोत मंच पर खड़े होकर पहले तबादलों को लेकर भाशन देने लगे और कहा कि तबादलों को लेकर आप लोग विधायक के कपड़े फड़ते हैं और विधायक मंतरी के कपड़े फड़ता है क्या तबादलों के लिए पैसे देने पड़ते हैं मुख्या मंतरी के इस सवाल को पूछते ही जनता ने एक साथ हा में जवाब दिया मुख्य मंत्री ने कहा ये तो कमाल की बात है कि ट्रांसफर कराने के लिए पैसे देने पड़ते हैं ट्रांसफर फोलेसी बदलने की आवशकता है खास बात ये है कि उस वक्त मंचपर शिक्षा मंत्री गोविन डोटासरा भी मुझूद थे हालनकि उसके बाद डोटासरा ने सफाई देने की कोशिश की तो मुख्य मंत्री अशोग गैलोत ने बाद में इस विशे पर बात करने की बात कहकर टाल दिया मेरे शिक्षा मंत्री रहते हुए अगर मेरे यहाँ पर स्टाप में अगर एक चाय पिने का में कोई बता दे तो मुझे बता दे तो मुझे बता दे निश्चित रूप से मानिय मुख्य मंत्री जी का जो इसारा था कि कहीं में कहीं जेब कट जाती है वो मेरे नेत्री तोय में मुख्य मंत्री जी के नेत्री तोय में सिक्सकों के ट्रांसवर की निती लागू करके उसको बिल्कुल खतल हो जाए सरकार के मुख्या के सामने जनता स्विकार रही है कि पैसे देखकर ट्रांसवर कराना पड़ रहा है तो आप अंदाजा लगाईए कि इस्थती क्या होगी मुख्या मंतरी अशोग गहलोत ने भाषन में साफ कर दिया कि मंतरी मंडल विस्तार जल्द होगा और उसमें शेक्षा मंतरी के पस से डोटासरा को हाथ धोना पड़ेगा इसलिए गहलोत ने बाषन में यहां तक कह दिया कि मेरे लिए तो मंतरी जिने कुछ छोड़ा ही नहीं बोलने के लिए और विजाई समारों भी रखवा लिया कि अपर शम्शुद्धे कर दो पेचे किनाने पड़ते हैं तो तो आप बता रहे जिए जिए बाद अगे मुलियों ने मानूं यह कि अधर बढ़ते हैं ध्यार कि अधिया कि अधिए कि अधिया